नमस्कार। इससे पहले के वीडियो में हमने बात की चित्रकला के तत्वों, रेखा, रूप, वर्ण और तान। तो आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं पोत। पोत मीन्स टेक्सचर। ये एक चित्र में क्यों जरूरी है और कैसे कैसे इनका उपयोग हम करते हैं। किसी भी वस्तु के धरातल के गुण को पोत कहते हैं। यानी कोई भी वस्तु है उसका धरातल कैसा है उसको हम पोत कहते हैं और इसको हम देख सकते हैं या महसूस कर सकते हैं, देख सकते हैं या महसूस इसको किया जा सकता है। जैसे एक पत्थर है तो वो टोस, या एक लकड़ी है, या पेड़ का तना है वो खुरदरा है, या रुई को हम देखेंगे तो वो सॉफ्ट लगेगी, या मखमल है, स्किन है, उसका हम देख के या छू के जब महसूस करेंगे तो उसका टेक्सचर का पता चलेगा पोत कैसा है। हम कपड़े का पोत देखते हैं, जब कपड़ा खरीदने जाते हैं तो उसको ऐसे यूं करके हम चेक करते हैं तो वो उसके पोत को देखा जाता है कि वो कितना अच्छा उसका पोत है। जैसे मिट्टी है या टेक लकड़ी है या लोहा है, वो खुरदरा है, स्मूथ है, ये सारी चीजें पोत में आती है। वो नर्म है या फिर कठोर है, तो हम इसको देख के और छू के या स्पर्श करके महसूस कर सकते हैं। तो अगर हम पोत कितने प्रकार का होता है या उसका वर्गीकरण करें तो मुख्यतः तीन तरह का हम इसको वर्गीकृत करते हैं। प्राकृत, प्राकृतिक पोत या प्राकृत पोत यानी नेचुरल टेक्सचर, जो हमें प्रकृति के द्वारा सीधा मिलता है, या हम जैसे कोई चित्र बना रहे हैं तो वो लकड़ी पे डायरेक्ट चित्र बना दिया या कैसा भी, तो वो हमें डायरेक्ट मिला, नेचुरल है वो चीज। यानी प्राकृतिक पोत वह है जो वस्तु की संरचना में प्रकृति से हमें डायरेक्ट मिलता है या सीधे रूप में। दूसरा आता है अनुकृत पोत, यानी किसी भी पोत की हम कॉपी करते हैं, नकल करते हैं, या इसको कॉपी टेक्सचर भी कहेंगे। प्रकृति के द्वारा जो हमें पोत प्राप्त होता है उसका अनुकरण करके वैसा का वैसा अगर हम चित्र तल पर निर्मित करेंगे तो वो अनुकृत पोत होगा। मीन्स पेड़ की पेंटिंग कर रहे हैं तो एक तो पेड़ की डायरेक्ट हम वैसे का वैसा उसको चिपका देना, वो प्राकृत पोत होगा, या डायरेक्ट पेड़ पे ही पेंटिंग करना या लकड़ी पे करना या प्लाई पे करना, मगर हम उसको वैसा का वैसा कॉपी अगर चित्रभूमि पर करते हैं तो वो प्राकृत पोत होगा। और इसे हम कई जगह काम भी लेते हैं। सर्जित पोत यानी क्रिएट, इसको हम क्रिएट करते हैं, हमारे हिसाब से इसको क्रिएटिव टेक्सचर भी कहा जाता है। इसके अंतर्गत कलाकार अनेक यंत्रों और माध्यम संसाधनों या माध्यमों से पोत को सर्जित करता है। इन्हें हम कृत्रिम पोत भी कह सकते हैं। जैसे हमने कहीं किसी धरातल पर कलर डाल दिया और सूखे ब्रश से या किसी से, या कई जगह सूखे ब्रश से उसको टेक्सचर दे दिया, या कई जगह ऐसे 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 करेंगे तो उससे जो टेक्सचर आएँगे इसके वो क्रिएटिव टेक्सचर कहलाएगा, यानी सर्जित पोत वो कहलाएगा। उसमें आप कॉपी नहीं कर रहे हो। इसमें हम कई जगह लकड़ी का बुरादा डाल देंगे, कांच के टुकड़े डाल सकते हैं, कोलाज जैसा भी हम यूज कर सकते हैं, कुछ चीजें और भी मिक्स कर देते हैं तो क्रिएटिव टेक्सचर होगा। और ये बहुत अच्छा रहता है, आधुनिक कलाकार इसका बहुत उपयोग कर रहा है। फिर आता है कि पोत और अंतराल, कैसे चित्रभूमि पर पोत को के माध्यम से हम चित्र में गति और सजीवता ला देते हैं या उसमें आकर्षण पैदा करते हैं। तो अगर टेक्सचर नहीं दिया आपने बैकग्राउंड में या चित्र में तो उसमें एक रास्ता आ जाती है या उसमें सजीवता नहीं रहेगी या गतिशीलता खत्म हो जाएगी। तो गतिशीलता लाने के लिए हम टेक्सचर का उपयोग करते हैं। जैसे कोई भी चित्र या कोई भी फिल्म आप देखते हैं तो उसमें एक विलेन का होना उस चित्र मूवी को बढ़ा देता है, उसमें उस हीरो की या वैल्यू और बढ़ा देता है। अगर विलेन नहीं होगा तो उस वो आपका जो नायक है उस फ़िल्म में, वो इतना प्रभावी नहीं रहेगा। मगर जैसे ही विलेन का रोल होता है, जितना प्रभावी विलेन होगा, जितना अच्छे से विलेन अपना रोल करेगा तो उतना ही हीरो का वैल्यू बढ़ेगा। तो यूँ मान लीजिए कि एक मूवी में, एक फ़िल्म में विलेन का होना या खलनायक का होना आवश्यक है, वैसा ही चित्र में अगर टेक्सचर दिए तो हम इसको खलनायक नहीं कहेंगे यहाँ पे, मगर इससे हमें सहयोग प्राप्त होता है एक मुख्य आकारों को उभारने के लिए या अपना जो मुख्य उद्देश्य है उसको प्रतिपादित करने में। तो ये एक उदाहरण है कि फ़िल्म में जैसे विलेन का रोल जो होता है या खलनायक का जो रोल है, उसे नायक की छवि बढ़ती है, न कि उसकी छवि खराब होती है। इसी प्रकार चित्रों में भी टेक्सचर का से अपने आकार उभर कर सामने आते हैं। अब यहाँ एक जगह है कि पौध के प्रकार और प्रभाव क्या क्या हो सकते हैं, कैसे कैसे उसके प्रकार हो सकते हैं। कई तरह के हैं तो मैं मोटा मोटा लिख देता हूँ। खुरदरा खुरदरा हो सकता है, यानी रफ टेक्सचर। तो ये हमें, हम देखेंगे तो खुरदरा भी नज़र आएगा, छू के देखेंगे तो भी इसको हम महसूस कर सकते हैं। दूसरा हो सकता है चिकना, तीसरा कोई कोमल हो सकता है, नर्म, स्मूथ, सॉरी स्मूथ चिकना, रफ स्मूथ और सॉफ्ट, एक होगा कठोर यानी हार्ड टेक्सचर कौन सा होंगे। तो ये इसके प्रकार हो सकते हैं और उससे क्या प्रभाव लगेंगे वो भी हम इससे दिखा सकते हैं चित्रों में। फिर एक हम लेते हैं इसके बाद में कि पोत का क्या महत्व है। तो इन्हीं चीजों से हमें पता भी चल गया कि पोत क्यों किसी चित्र में जरूरी है। महत्व, पोत का महत्व, इंपॉर्टेंस ऑफ टेक्सचर्स। तो चित्र में जैसे दूसरे तत्व हैं, रेखा, रूप, वर्ण, रंग आदि, वैसे ही टेक्सचर का भी महत्व है। और आधुनिक कलाकार जो है उसमें अपनी रचना शैली में पोत का अधिक से अधिक प्रयोग करता है।
और टेक्सचर ग्राफिक आर्टिस्ट जो होता है वो बहुत ज़्यादा इसका उपयोग करता है। टेक्सचर के माध्यम से अपने प्रिंट में कहीं आकर्षण पैदा कर देता है। तो एक चित्रकार के लिए और उस चित्र को आकर्षित बनाने में पोत का बहुत महत्व है। और ये उसकी जो आजकल आधुनिक कलाकार, घनवादी कलाकार हुए या अति यथार्थवादी कलाकारों ने इसको ज़्यादा उपयोग किया। कई कई तरह के सर्जित पोत उन्होंने बनाए तो उनसे उनके चित्र में आकर्षणता उत्पन्न हुई। इसके क्वेश्चन अगर आपके आते हैं तो वो इस प्रकार आएँगे कि पोत की व्याख्या कीजिए, चित्र में पोत का क्या महत्व है। जो मैं पीडीएफ भेजूँगा उसमें अच्छे से आपको समझाया में आ जाएगा। या पोत के विभिन्न वर्गीकरणों को बताइए और कला तत्वों से इसको कैसे संबंधित किया जाता है, जैसे हमने पोत और अंतराल के बारे में पढ़ा। Thank you.